गुरुदेव, अभी हाल ही में एक film रिलीज हुई ओ माय गॉड, जिसका मुख्य विषय था हस्तमैथुन, या इंग्लिश में जिसको masturbate कहते हैं। और आजकल के युवा जो हैं, ये उनका ये, ये भी एक पॉपुलर चॉइस सवाल है, क्या हस्तमैथुन गलत है?
निश्चित रूप से गलत है। हम वहीं फिर आएँगे कि आप अपने तेज को व्यर्थ बहा रहे हो,
हम्म।
उससे किसी और का नुकसान नहीं है, आपका नुकसान है। एक समय आएगा और ऐसे कई लोग आपको मिल जाएँगे जो इस प्रक्रिया को अपनाकर मानसिक विक्षिप्तता तक पहुँच चुके हैं, मानसिक रोगी हो गए।
जी, जी, जी। हम्म।
आपके शरीर को धारण करने वाला वीर्य है, वो तेज है, वो चेहरे की चमक है आपके।
हम्म। हम्म।
आप उसे यदि व्यर्थ गंवाएँगे, गंगा जल को नाली में डालेंगे तो क्या लाभ होगा?
हम्म।
वो शिव पे चढ़ना चाहिए।
तो उसका निदान क्या है यदि किसी को इस तरीके की आदत है, स्पेशली जो युवा हॉस्टल्स में रहते हैं?
देखिए, हाँ, निश्चित रूप से उसका निदान यही है कि विचार, विचार शक्ति एक ऐसी चीज है जो ईश्वर का बहुत बड़ा वरदान है मनुष्य के पास।
हम्म।
ये विचार शक्ति और किसी योनि में नहीं। आप विचार करिए, स्वयं विचार करिए। देखिए, आप यदि किसी और का विचार ग्रहण करते हैं, उससे सीख सकते हैं, एक दिशा ले सकते हैं, लेकिन किसी और का विचार जब भी आप अपने ऊपर थोपेंगे तो एक समय आएगा जब आप उसे नकारेंगे। लेकिन आप जब स्वयं विचार करेंगे तो वो आपकी अनुभूति होगी, आपका अनुभव होगा कि इसका लाभ क्या है। क्षणिक आनंद,
हम्म। कुछ पल।
उसके बाद ग्लानि, शरीर की हानि और न जाने मानसिक और शारीरिक अनगिनत हानियाँ हैं जो आप खुद अनुभव कर सकते हैं। एक अच्छा इंसान बनने के लिए अच्छी बुद्धि चाहिए, विवेक चाहिए। और मैं चाहता हूँ कि हमारा आज का युवा एक अच्छा भारतीय बने, एक अच्छा मानव बने, और उसके लिए बहुत आवश्यक है कि आप स्वयं विचार करें, ध्यान करें, ओम का नाद करें। ओम का नाद बहुत अद्भुत है जो इन सारे विकारों का नाश करता है। पाँच मिनट सुबह शाम ओम का नाद करें, आप देखेंगे कि केवल पंद्रह दिन में आपके भाव परिवर्तन होने लगे। तो अपने तेज को व्यर्थ नाली में मत बहाओ।
खुद विचार करो, लाभ हानि खुद सोचो, क्योंकि जिस भी कर्म को करने के बाद ग्लानि हो उसमें हानि ही हानि है, वो आपके लिए कभी ठीक हो ही नहीं सकता।
मोहनदास करमचंद गांधी भी ऐसी महात्मा गांधी बने थे कि उनको ग्लानि हुई थी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, और फिर उन्होंने अपनी पत्नी को ही अपनी बहन मान लिया था। तो ये भी एक उनकी ऑटोबायोग्राफी में आता है कि उनको गिल्ट कॉन्शियस था इस चीज का जब उनकी माता का देहांत हुआ था। तो गुरुदेव का ये कहना है कि गंगा जल शिव पे चढ़ना चाहिए, ना कि उसको नाली में हम डालें और उसको मैला करें। गुरुदेव।